उत्तराखंड कांग्रेस के संकट को खत्म करने और नाराज हरीश रावत को मनाने के लिए कांग्रेस नेतृत्व सक्रिय हो गया है। पार्टी नेतृत्व द्वारा हरीश रावत से बात की गई और अब आज दिल्ली में उत्तराखंड कांग्रेस के सभी महत्वपूर्ण नेताओं की बैठक होगी। सूत्रों के मुताबिक सुबह 11 बजे के करीब राहुल गांधी के आवास पर हरीश रावत, प्रदेश अध्यक्ष गणेश गौदियाल, नेता प्रतिपक्ष प्रीतम सिंह, प्रभारी देवेंद्र यादव की बैठक बुलाई गई है, जिसमें बीच का रास्ता निकालने की कोशिश की जाएगी। साथ ही आलाकमान द्वारा बात करने के बाद से हरीश रावत के तेवर भी नरम है। इससे पहले बुधवार को रावत ने ट्वीट कर पार्टी से नाराजगी जताते हुए राजनीति से संन्यास लेने का इशारा दिया था। उन्होंने कहा था, कांग्रेस महासचिव हरीश रावत गुरुवार रात दिल्ली पहुंच गए। ऐसे में इससे पहले गुरुवार को रावत ने अपने ट्वीट पर कहा था, मैं कल दिल्ली जा रहा हूं। पार्टी छोड़ने के मामले पर हरीश रावत ने कहा कि हम उन लोगों में से हैं तो कदम कदम बढ़ाए जा, कांग्रेस के गीत गाए जा। हरीश रावत ने कहा कि उत्तराखंड जिंदाबाद, कांग्रेस जिंदाबाद। अब ऐसे में सूत्रों के मुताबिक मुख्यमंत्री चेहरा बनाए जाने, टिकट बंटवारे में पर्याप्त भागीदारी को लेकर हरीश रावत पार्टी पर दबाव बना रहे हैं। प्रभारी देवेंद्र यादव के तौर तरीकों से भी उन्हें शिकायत है। बात नहीं बनी तो 5 जनवरी को हरीश रावत देहरादून में कोई एक बड़ा ऐलान कर सकते हैं। रावत समर्थकों को देहरादून में इकट्ठा होने के लिए कहा गया है। ऐसे में रावत कैंप का दावा है कि उपेक्षा से नाराज हरीश रावत 5 जनवरी को राजनीति से संन्यास लेने का ऐलान कर सकते हैं। हरीश रावत के करीबी लोग उत्तराखंड प्रभारी देवेंद्र यादव से भी नाराज हैं। तो ऐसे में आज राहुल गांधी से भी हरीश रावत की मुलाकात होगी, लेकिन देखने वाली बात है कि अब आगे क्या कुछ रास्ता निकलेगा।